ये है हमारा OFFICIAL Xtended OS का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे Mi 11x device के लिए, जिसमें इस बार काफ़ी कुछ चीज़ें जो चेंज करी गई है, स्पेशली UI एंड लुक के अंदर, जो कि आपको काफ़ी पसंद आएगा। और आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि इस Xtended OS के अंदर क्या कुछ हमें नया डिफरेंट देखने को मिलता है और स्पेशली परफॉर्मेंस कैसा है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चेकआउट करते हैं इस लेटेस्ट अपडेट को। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करके प्लीज़ शेयर करना ना भूलें इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया पे। सबसे पहले आप देखो Mi 11x के अबाउट में सेम पहले जैसा ही एनिमेशन दिखाई देता है। और अगर हम यहाँ पे आते हैं एंड्रॉयड वर्जन पे तो Android 13 आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको इसका वर्जन 7.6 OFFICIAL देखने को मिलता है। OFFICIAL हमारे मेंटेनर है, जहाँ पे 5 मेगा सिक्योरिटी पैच, 28 का बिल्ड डेट और यहाँ पे कर्नल आपको रेड लाइन और डिवाइस इन्फोर्सिंग दिखाई देगा। बैक की ओर आने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलता है इसका सिस्टम, जहाँ पे वही सेम पहले जैसे ही कस्टमाइजेशन है। और यहाँ पे अपडेटर आप चेक कर सकते हो, अगर आप प्रीवियस वाले अपडेट पे थे तो आपको अपडेट शो हो जाएगा, अदरवाइज आप twrp या ADB से डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है सेफ्टी, प्राइवेसी, सिक्योरिटी, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फेस अनलॉक, फिंगरप्रिंट और डिवाइस इनक्रिप्टेड। यहाँ पे आने के बाद आपको वही scramble layout, quick unlock, power button, instant lock वगैरह के ऑप्शन हैं। वॉलपेपर स्टाइल में सेम सिमिलर चीज़ें देखने को मिलती है, जहाँ पे कोई भी अभी तक चेंज नहीं हुआ है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई देता है डिस्प्ले, जहाँ पे आप देख सकते हो प्रीव्यू हल्का बदल दिया गया है। और ये प्रीव्यू मुझे थोड़ा मोटो UI यानी माई UI का याद दिला रहा है, उसमें भी ऐसे ऐसे प्रीव्यू देखने को मिलते थे। एक्स्ट्रा डिम, ऑटो ब्राइटनेस, जहाँ पे वन शूट का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, लॉक स्क्रीन टाइम आउट और लॉक स्क्रीन के अलावा स्क्रीन टाइम आउट के ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे नोटिफिकेशन के अंदर वही सेम कॉमन ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पे देखो इसका प्रीव्यू थोड़ा चेंज हो चुका है, जो कि देखने में थोड़ा सही लगता है। DPI आपको ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं, जो कि आप चेंज कर सकते हो। Window level, pocket mode, ambient display, per app refresh rate, यहाँ पे DC dimming और साथ साथ यहाँ पे ब्राइटनेस बूस्ट करने का ऑप्शन भी आपको मिलता है, जो कि आप यहाँ से कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है बैटरी, जिसका देखो प्रीव्यू किस तरीके से काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। ये प्रोफाइल है जो कि परफॉर्मेंस बूस्ट करता है। बाकी यहाँ पे आपको बैटरी चार्जिंग के टाइम वार्निंग आप सेट कर सकते हो ताकि पता चले कितना परसेंट हुआ। यहाँ पे आपको सेल्सियस वगैरह देखने को मिलेगा, जिसे टैप करने के बाद आप चेंज कर सकते हो। स्मार्ट चार्जिंग भी रख सकते हो, जहाँ पे आपका बैटरी ऑटो है जो स्टॉप हो जाएगा चार्ज लेना। बाकी सेम नेटवर्क और नोटिफिकेशन नेटवर्क वगैरह के ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे आपको मिलता है ह्यूज कस्टमाइजेशन, जहाँ पे आते हैं नीचे की ओर। एक्स्ट्रा के अंदर आपको पैरेलल यानी एक ऐप को आप क्लोन कर सकते हो, गेम स्पेस मिल जाएगा। यहाँ पे आपका हायर FPS और फोटो अनलिमिटेड। तो अगर आप पबजी प्ले करते हो तो आपको 90 मिलेगा। BGMI में 90 को हटा दिया गया है तो वहाँ पे 60 ही गेम प्ले रहने वाला है।
उसके बाद चार्जिंग एनिमेशन वगैरह और यहाँ पे सिस्टम हैप्टिक का एक नया ऑप्शन ऐड हुआ है, जहाँ पे आप हैप्टिक को थोड़ा बढ़ा सकते हो कि ब्राइटनेस स्लाइडिंग के टाइम कैसा होना चाहिए, सेटिंग को स्लाइड करने के टाइम और वॉल्यूम स्लाइडिंग के टाइम कैसा होना चाहिए, कितना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, ये चीज़ें यहाँ पे इंप्रूव हुई है और ये रियली में फील होता है। तो भाई काफ़ी जगह पे हैप्टिक ऐड हुए हैं जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। अगर बार बार फाइल ट्रांसफर करते हो तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लो परमानेंट वगैरह। यहाँ पे आपको स्टेटस बार पैडिंग और सेंसर ब्लॉक के भी ऑप्शन आपको है जो मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको थीम रूम देखने को मिलता है, जहाँ पे आप डार्क मोड ऑन कर सकते हो और यहाँ पे डार्क मोड के अलग अलग ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो कैसा आपको डार्क मोड चाहिए वो चीज़ आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। चोको वगैरह है, एक्सटेंडेड वगैरह है, जहाँ पे आप देखो बैकग्राउंड आपको दिखाई दे रहा है बट एक्चुअली में ये डार्क में भी है। तो अलग अलग ऑप्शन है जो कि भाई देख के काफ़ी सही लगता है। एडवांस मोनेट का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप जैसा चाहो वैसा मोनेट कलर वगैरह है जो जनरेट कर सकते हो। वाईफाई के सिमिलर आइकन, सिग्नल के भी यहाँ पे फॉन्ट्स कई सारे दिए गए हैं। अनदर यहाँ पे आपको आइकन शेप मिल जाता है। वॉल्यूम के कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन जैसे कि टू और यहाँ पे रियलमी वगैरह और राइस you वगैरह, तो आपको अलग अलग ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अनदर यहाँ पे सेटिंग का जो नया लुक देख रहे हो ना, वो इस सेटिंग से इनेबल हो जाता है। स्टेटस बार में आपको क्लॉक के ऑप्शन, नेटवर्क ट्रैफिक के ऑप्शन, बैटरी कस्टमाइजेशन, जहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जहाँ पे आप देख सकते हो कि चेंज करने के बाद यहाँ पे लुक में आपको बदलाव दिखाई दे रहा होगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ से आप जो कर सकते हो। सिस्टम आइकन, वेदर इन्फॉर्मेशन जो कि मैंने सेट कर रखा है और वेदर का आइकन भी आपको दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद वोल्टी के आइकन, रोमिंग के, डेटा का, मोबाइल टाइप वगैरह ऑप्शन आपको मिल जाता है। क्विक सेटिंग के अंदर आपको यहाँ पे लेआउट देखने को मिल जाता है। अनदर यहाँ पे ब्राइटनेस स्लाइडर के अलग अलग पोजीशन दिए गए हैं, जहाँ पे आप देखो मैं डिफरेंट वाला यूज कर रहा हूँ और ये मुझे अच्छा लगा। और ये आइकन हमेशा साइड में रहते हैं बट इसे मैंने बीच में डाल रखा है, तो ये भी देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लगता है और भाई अच्छा भी लगता है देखने के बाद। तो ये सारी चीज़ें आपको अलग अलग ऑप्शन मिलते हैं ब्राइटनेस स्लाइडर के, जो कि आप चेंज कर पाओगे। हेडर इमेज आप चाहो तो यहाँ से रख सकते हो, जैसे मैंने चेंज किया तो यहाँ पे आपको दिखाई नहीं दे रहा है बट देगा। यहाँ पे लोकल इमेज भी आप चाहो तो सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे अलग अलग लेआउट आप डाल सकते हो कि पुल डाउन वगैरह आपको मिल जाता है। यहाँ पे टेक्स्ट आप डाल सकते हो फुटर के जगह पे। क्विक सेटिंग में आपको सेम चीज़ मैंने दिखा दिया। पावर मेनू में क्या क्या रखना है वो आप यहाँ पे कर पाओगे। अनदर नोटिफिकेशन के अंदर किल ऐप बटन, यहाँ पे शो नोटिफिकेशन काउंटर वगैरह और टॉस ऐप आइकन, रीट्रैकर के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं और ब्रीथिंग के ऑप्शन मिलते हैं कॉलिंग से रिलेटेड। और हाँ, यहाँ पे आपको जो डायलर मिलता है डिफरेंट मिलता है, जहाँ पे आप कॉल रिकॉर्ड कर पाओगे और सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा क्योंकि यहाँ पे गूगल का डायलर नहीं दिया गया और ये चीज़ मुझे पसंद आई है। उसके बाद नोटिफिकेशन जो कि मैंने शो किया है, नेब बार फ्लोटिंग विंडो रोटेशन के लिए नेविगेशन बार में तीनों ऑप्शन मिल जाते हैं, एडवांस का ऑप्शन भी है और यहाँ पे हाइड का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, हैप्टिक के भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे मिलता है नेविगेशन के बाद लॉक स्क्रीन, जहाँ पे कई सारे क्लॉक फॉर्मेट आपको मिल जाएंगे। अनदर यहाँ पे लेआउट आप चेंज कर सकते हो, लेफ्ट राइट शॉर्टकट बदल सकते हो, यहाँ पे रीपर इफेक्ट्स डिसेबल वगैरह कर सकते हो, यहाँ पे प्लस इक्वाइजर का ऑप्शन मिल जाएगा, लॉक स्क्रीन वेदर का भी इन्फॉर्मेशन आप सेट कर सकते हो।
जेस्टर्स के अंदर सिस्टम नेबर के ऑप्शन मिल जाते हैं और आप देखो किस तरीके से यहाँ पे ऐड हुआ है जेस्टर्स, जो कि देखने में ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ऐसे ऐसे जहाँ पे आइकन ऐड किए गए ना, वह देख के काफ़ी अच्छा लगा मुझे। डबल टैप पे आपको स्लिप के ऑप्शन भी मिलेंगे और यहाँ पे आपको मिलता है बटन, जहाँ पे वॉल्यूम लेफ्ट राइट वगैरह कर सकते हो, कॉमन है। एनिमेशन भी सेम कॉमन आपको मिलता है। यहाँ पे म्यूजिक ट्रैकर, एज लाइट वगैरह आपको मिल जाएगा, जो कि ये भी सेम कॉमन आपको दिखाई देता है और इसमें ज़्यादा आपको चेंज नज़र नहीं आता। तो छोटे मोटे इधर उधर चेंज हुए थे जो कि मैंने आपको शो कर दिया है। बाकी यहाँ पे आपको क्यूएस के अंदर सेम वही सिमिलर चीज़ें देखने को मिलेगी, जहाँ पे कोई चेंज नहीं है। यूआई काफ़ी स्मूथ लगा है, काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पे free memory, lens, screenshot clean का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है, जो कि इसके खुद के लॉन्चर में आने के बाद आपको सेटिंग को ऑन करना पड़ेगा, तब जाके ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और अनदर यहाँ पे आपको मिलता है डॉल्बी, जो कि ऑडियो का अच्छा खासा यहाँ पे ध्यान रखा गया है, तो आपको ऑडियो क्वालिटी अच्छा मिलने वाला है। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप साउंड के प्रोफाइल पे आते हो तो यहाँ पे आपको मिलता है मी का sound effect, clear speaker, per app volume control, plus में यहाँ पे आप देख सकते हो इसका फिर से प्रीव्यू आपको दिखाई दे रहा है रिंगिंग का, जो कि काफ़ी सही लगा मुझे। अनदर आते हैं अब टेस्ट रिजल्ट के ऊपर। और हाँ, यहाँ पे डिफॉल्ट नॉर्मल कैमरा है तो आपको यहाँ पे gcam डालना पड़ेगा अच्छी खासी आउटपुट लेने के लिए। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपको इतने ही एप्लीकेशन मिल जाते हैं, बाकी आप जरूरत की चीज़ें अलग से डाल लेना। साथ साथ अनटू स्कोर जो कि सेवन सेवन का है, जो कि आपको वाओ क्या कमाल का स्कोर है, बट नहीं, यहाँ पे थोड़ा और बेटर होने की जरूरत है। बट फिर भी मैं कहूँगा कि कस्टम रोम है तो ये अच्छा है, क्योंकि मैंने यहाँ पे अन टू टू वर्जन यूज किया है टेन पॉइंट जीरो। अगर नाइन पॉइंट जीरो में यूज करता तो इसका रिजल्ट करीब करीब सिक्स सिक्स या सिक्स फाइव के आसपास आता, लेकिन यहाँ पे टेन पॉइंट जीरो है तो ये सेवन सेवन का है, जबकि एक्चुअली में एट्टी के आसपास जाता है, जबकि ये सेवेंटी सेवन है। तो मैं कहूँगा कि ये अच्छा है, ख़राब नहीं है। काफ़ी हद तक और इम्प्रूव हो सकता था, लेकिन मी वे होता तो ज़्यादा सही दिखाई देता। कस्टम पे हल्का फुल्का डाउन साइड ही रहता है। और हंड्रेड पे डालने के बाद नॉर्मल सी पी टोटल जो कि मैं कहूँगा ठीक है, बट इम्प्रूव होने की ज़रूरत है। और जैसे मैं इसका गेम प्रोफाइल यूज करता हूँ जो कि परफॉर्मेंस बूस्ट के लिए दिया गया है, वो आपको देखने को मिलता है तीन लाख बयालीस हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पर तीन लाख सात हज़ार, जो कि काफ़ी स्टेबल और काफ़ी बैलेंस स्कोर में कहूँगा कि परफेक्ट है, जो कि एट सेवेंटी के प्रोसेसर को पूरा मैच करता है अच्छे तरीके से। और यहाँ पे नाइन्टी वन का टोटल स्कोर नज़र आता है। बाकी बैटरी ड्रॉप जो कि है हमारा 59 और मॉर्निंग में आता है हमारा 54। तो जो फुल नाइट में हमें 5% का बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है और टाइमिंग है करीब करीब यहाँ पे 9 घंटे के आसपास का, जो कि आप देख सकते हो एट आवर्स फिफ्टी मिनट। तो फुल नाइट में यहाँ पे 5% जो कि ज़्यादा नहीं है तो कम भी नहीं है, तो ओवरऑल मैं कहूँगा कि ठीक ठाक यहाँ पे बैटरी ड्रॉप देखने को मिला है। चार्जिंग स्पीड ठीक है, जो कि 24 में 47 जाता है। और बाकी यहाँ पे जो चीज़ थी वो मैंने शो किया। और प्लस डिवाइस सर्टिफाइड OFFICIAL है तो रहेगा ही रहेगा, डॉल्बी शो कर ही दिया, एल वन का सपोर्ट आपको मिलता ही मिलता है, फोटो स्टोरेज भी आपको यहाँ पे अनलॉक मिल जाता है। और ये वॉलपेपर मेरे टेलीग्राम के वॉलपेपर चैनल पे मिलेगा, जहाँ से आप निकाल सकते हो। तो भाई रोम मुझे रियल में काफ़ी अच्छा लगा है और मेरे तरफ से रिकमेंडेड भी है, क्योंकि अगर इसका एडवांटेज की बात करें तो काफ़ी अच्छा खासा कस्टमाइजेशन है, नया लुक थोड़ा बहुत ऐड किया गया है। यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग आपको मिल जाता है, gcam आप यहाँ पे यूज कर सकते हो डॉल्बी का, और मी साउंड इफेक्ट भी दिया गया है।
और बैटरी भी ओवरऑल अच्छा है और स्पेशली यहाँ पे परफॉर्मेंस भी काफ़ी हद तक सही देखने को मिल जाते हैं। तो इन सभी चीज़ों की वजह से मैं कहूँगा कि भाई रोम यूजेबल है और आपको अच्छा भी लगने वाला है। अगर आप गेमिंग करते हो तो, अगर आप नॉर्मल बेसिक यूज करते हो तो, अगर आपको ह्यूज कस्टमाइजेशन चाहिए तो। लेकिन अगर पिक्सल वाला फील लेना चाहते हो, जैसे कि पिक्सल वॉइस में रहता है, तो वो फील आपको यहाँ पे नहीं आएगा क्योंकि रोम काफ़ी हद तक लाइटर यूज किया गया है। बट हैप्टिक बहुत जगह पे ऐड है तो ये आपको फील होता है। जैसे कि यहाँ पे स्लाइड कर रहा हूँ तो हैप्टिक आ रहा है, वॉल्यूम स्लाइडर पे भी हैप्टिक आता है, साथ साथ ब्राइटनेस स्लाइडर पे भी हैप्टिक आता है। तो ये चीज़ भाई काफ़ी हद तक सही लगा। और आप देखो एनिमेशन किस तरीके से ऑन एंड ऑफ का है, तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि आपको नोटिस होगी और आपको पसंद आएगा। और भाई मेरे तरफ से ये रिकमेंडेड होगा। अब मर्जी आपकी है कि आप इसे डालना चाहते हो या नहीं। और डालने का same method wipe flash format and reboot, जिसका प्रॉपर गाइड वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So thanks for watching, tata, bye bye.